स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। हम लोगों ने पढ़ना शुरू किया था इतिहास लेखन और शोध प्रविधि। तो उसमें मैंने आपको थोड़ा सा भी इतिहास के बारे में बताया था कि इतिहास क्या है और उससे संबंधित कुछ परिभाषाएँ थी और उन, उनसे संबंधित कुछ इतिहासकार थे, उनको मैंने थोड़ा सा आपको बताया था। तो आज हम लोग बात करेंगे यहाँ पर इतिहास लेखन में इतिहास का महत्व क्या है, हम इतिहास क्यों पढ़ें, क्या जानकारी मिलती है, उसकी उपयोगिता क्या है, हम इसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे, उसके महत्व के बारे में बात करेंगे। तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं। इतिहास विषय का महत्व। देखिए, यह समाज में मनुष्य के विकास का अध्ययन है। मनुष्य का विकास कैसे हुआ, इसका अध्ययन ही क्या है, इतिहास। मनुष्य पहले चार पैरों पर चलता था, फिर धीरे धीरे वो दो पैरों पर आया, फिर धीरे धीरे उसने सारी चीज़ें विकसित की। आज के युग में देखिए आप, मनुष्य कहाँ पहुँच गया। टेक्नोलॉजी आ गई है, रोबोट आ गए हैं आदमियों जैसे, मतलब तो ये पूरा जो विकास हुआ है शुरू से लेकर अभी तक, ये सब जो पूरा विकास हुआ है इसी का अध्ययन ही इतिहास है। इतिहास के अध्ययन के अभाव में देखिए, ये सब बहुत ध्यान से आपको पढ़ना है क्योंकि कथन और कारक से संबंधित परिभाषाएँ पूछी जाती हैं, तो यहीं से कोई ना कोई कथन उठा के दे दिया जाता है। इतिहास के अध्ययन के अभाव में ना तो हम अपने वर्तमान को समझ सकते हैं और ना और ना तो भविष्य का आकलन कर सकते हैं। मतलब समझ गए आप, अगर आप इतिहास नहीं जानते हैं तो आप वर्तमान को समझ ही नहीं पाएंगे कि हम वर्तमान वर्तमान तक पहुँचे कैसे और भविष्य में हमारा क्या होगा हम ये भी नहीं समझ पाएंगे, इसका आकलन भी नहीं कर पाएंगे। इसी कारण पाठ्यक्रम में इतिहास को स्थान प्रदान किया गया है। इतिहास के शिक्षण में, मैं इसको थोड़ा सा, अब ठीक है, इतिहास के शिक्षण में विद्यार्थियों में अपने देश के अतीत के प्रति प्रेम एवं गौरव की भावना उत्पन्न होती है एवं इनके ज्ञान से जाति, धर्म, भाषा आदि के बंधनों को आदि के बंधनों को समाप्त कर भावनात्मक एकता का विकास किया जा सकता है। तो ये सब पूछ सकता है आपसे कि इतिहास से क्या फ़ायदा होता है या इतिहास हमें क्यों पढ़ना चाहिए, फिर उसमें कुछ दिया रहेगा आपको, चार ऑप्शन रहेंगे। तो इतिहास पढ़ते हैं तो क्या होता है, हमें अपने देश के अतीत के बारे में जानकारी मिलती है कि हमारे देश में जो पहले लोग थे उन्होंने क्या क्या कार्य किए, कोई संस्था है वो कैसे अस्तित्व में आई, तो हमें अपने देश पर गर्व महसूस होता है। और इससे क्या होता है, क्योंकि पहले शुरुआत में जब मानव की उत्पत्ति हुई तो उसमें कोई धर्म, जाति, भाषा ऐसा कोई भेदभाव नहीं था, सभी लोग एक साथ रहते थे।
आदम आदम के समय आप जानते होंगे, जब मनुष्य बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी से ज्ञात नहीं था, पत्थरों जंगलों से अपना जीवन यापन करता था, तो उसमें उनमें ये कोई धार्मिक या जातीय भेदभाव नहीं था, उसमें सब एक समान रूप से रहते थे। तो जब हम अपने इतिहास का अध्ययन करते हैं तो हम भी कहीं ना कहीं धर्म और जाति के बंधनों से मुक्त हो जाते हैं, हम भी एक समान रूप से रहने का सोचते हैं। फिर है इतिहास का प्रमुख कार्य यह स्पष्ट करना है कि मानव तथा समाज का विकास किस प्रकार हुआ। ओके, तो सबसे प्रमुख कार्य क्या है इतिहास का? यह स्पष्ट करना है कि मानव और समाज का विकास कैसे हुआ। उसका यह कार्य नहीं है कि वह राजाओं, रानियों, युद्धों, संधियों तथा तिथियों के विषय में ही विवरण प्रस्तुत करे। इतिहास अतीत के वर्णन द्वारा वर्तमान का स्पष्टीकरण करता है। जैसे मैंने कल के वीडियो में बताया था आपको, जब पहला वीडियो बनाया था उसमें मैंने आपको बताया था कि एक इतिहासकार थे फ्रीमैन, उन्होंने सिर्फ राजनीतिक इतिहास को ही इतिहास बताया। उन्होंने कहा जो राजनीतिक इतिहास है वही इतिहास है। उन्होंने एक संकीर्ण परिभाषा दी। लेकिन यहाँ क्या बताया गया कि इतिहास सिर्फ राजा रानियों, युद्धों, संधियों, तिथियों का इतिहास नहीं है, बल्कि इसमें हम अतीत के वर्णन के द्वारा वर्तमान का स्पष्टीकरण करते हैं। मतलब अतीत में जो मानव था उसका राजनीतिक स्थान क्या था, सामाजिक व्यवहार कैसा था, धार्मिक, आर्थिक क्रियाएँ कैसे करता था, ये सारी चीज़ें हम लोग पता करते हैं इतिहास में। केवल राजनीतिक ही नहीं, धार्मिक, सांस्कृतिक, आर्थिक जो भी क्रियाएँ वो करता था उन सभी चीज़ों के बारे में हमको जानकारी मिलती है इतिहास के द्वारा। फिर हम वर्तमान का स्पष्टीकरण करते हैं कि हम वर्तमान तक कैसे पहुँचे। इतिहास का अध्ययन अत्यंत आवश्यक है, जिसके महत्व को निम्न बिंदुओं द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। अब यहाँ पर कुछ मैंने बिंदुओं के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है। सबसे पहला, इतिहास का शैक्षिक महत्व क्या है। देखिए, शैक्षिक दृष्टि से इतिहास का ज्ञान अत्यंत महत्वपूर्ण है। इतिहास भावी शिक्षा का आधार है। इतिहास मानव जीवन को परिष्कृत, पुष्पित और पल्लवित करता है। यह मनुष्य को परिपक्व, बुद्धिमान और अनुभव, अनुभवी बनाने वाला एक उपयोगी विषय है। अतीत के आधारशिला पर वर्तमान का निर्माण करने तथा भावी मार्गदर्शन के लिए इतिहास मनुष्य को सक्षम बनाता है। अब देखिए, ये कथन आपको याद रखना है हीगल का। हीगल ने लिखा है कि मनुष्य इतिहास से वह शिक्षा प्राप्त कर सकता है जो अन्य विषयों में अप्राप्य है। अप्राप्त मतलब इतिहास से जो शिक्षा हमको मिल सकती है वह अन्य किसी विषय से नहीं मिल सकती है। ये कथन हीगल ने कहा, तो ये आपको लिख लेना है, याद रखना है। ये प्रश्न पूछा जा सकता है UGC NET JRF के एग्जाम में। तो ये रहा शैक्षिक महत्व। अब हम लोग बात करते हैं व्यावसायिक महत्व।
अब देखिए यहाँ पर व्यवसायिक महत्व क्या है। व्यवसायिक दृष्टि से भी इतिहास का कम महत्व नहीं है। इतिहास का ज्ञान प्राप्त करने के लिए व्यक्ति पुस्तकालयों, संग्रहालयों तथा अन्य संस्थानों में कार्य करने का अवसर प्राप्त कर सकते हैं। मान लीजिए आपको इतिहास की जा, जानकारी है तो आपको किसी पुस्तकालय में नियुक्त किया जा सकता है, किसी संग्रहालय में आपको काम दिया जा सकता है या अन्य किसी संस्था में आपको काम दिया जा सकता है क्योंकि आपको इतिहास का ज्ञान है। तो मतलब आप व्यवसाय भी कर सकते हैं इतिहास के ज्ञान से। पत्रकारिता के लिए तो इतिहास का ज्ञान वरदान है। भाई अगर आप पत्रकारिता करनी चाहते हैं, करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास जितना अधिक इतिहास का ज्ञान होगा उतना बढ़िया आप पत्रकारिता करेंगे, उदाहरण देंगे उतना बढ़िया, तो ज़रूरी है। प्रशासकीय सेवा में भी इतिहास का ज्ञान सहायता करता है क्योंकि इसके ज्ञान के माध्यम से प्रशासक मानवीय एवं सामाजिक समस्याओं को समझने एवं उनके समाधान करने में समर्थ होता है। तो ये व्यवसायिक महत्व है इसका, इतिहास का। फिर है नैतिक महत्व। तो नैतिक महत्व इसका क्या है, इसको देख लेते हैं। यह नैतिकता की शिक्षा प्रदान करता है या समाज के नैतिक मूल्यों को भी संरक्षित रखता है। विश्व के तमाम महापुरुषों की जीवनियों को या मानव समुदाय के समक्ष परोस कर उनकी नैतिकता का पाठ पढ़ाता है। इसके अतिरिक्त इतिहास अध्ययन के माध्यम से छात्र विश्व के महान व्यक्तियों के जीवन दर्शन से परिचित होते हैं तथा उनके आदर्शों को अपने जीवन में उतारने का प्रयास करते हैं। इससे छात्र व पाठक के व्यक्तित्व में नैतिक गुणों का विकास होता है। तो ये इसका नैतिक महत्व है। अब आप समझ गए होंगे, इसमें कुछ समझाना था नहीं कि जब हम इतिहास का अध्ययन करते हैं तो विभिन्न विद्वानों, इतिहासकारों, महापुरुषों के बारे में भी पढ़ते हैं, उनकी जीवनियों के बारे में, उनके कार्यों के बारे में पढ़ते हैं, तो उनसे हमें प्रेरणा मिलती है। उन्होंने किन कठिनाइयों में कैसे क्या किया, कैसे सफलता हासिल की। जब उन सारी घटनाओं को हम लोग पढ़ते हैं, उन विद्वानों के बारे में पढ़ते हैं, इतिहासकारों के बारे में पढ़ते हैं, तो हम लोग प्रेरित होते हैं। उनकी कही गई अच्छी बातों को हम लोग अपने मन मस्तिष्क में उतारते हैं, तो क्या होता है, हमारा नैतिक विकास होता है। तो ये इतिहास का नैतिक महत्व है। अब हम लोग देखते हैं इतिहास का अनुशासनात्मक महत्व क्या है। इतिहास विषय का अनुशासनात्मक महत्व कम नहीं है क्योंकि इतिहास अध्ययन द्वारा छात्रों की मानसिक शक्तियाँ प्रशिक्षित होती हैं। अन्य विषयों की तुलना में इतिहास अध्ययन में छात्रों को स्मरण एवं कल्पना के लिए अधिक अवसर प्राप्त होते हैं। जब छात्र इतिहास अध्ययन में किसी ऐतिहासिक घटना के कारण एवं परिणाम का सूक्ष्म अध्ययन करते हैं तो वो तथ्यों का परीक्षण करने एवं विवेचन कर करके साक्ष्यों के आधार पर निष्कर्ष निकालने का प्रयास करते हैं।
इतिहास पुरुषों की जीवनी से छात्र अनुशासन, समय की उपयोगिता, आचरण आदि के बारे में सीखते हैं। तो वही चीज़ है कि इतिहास का जब हम अध्ययन करते हैं तो हम विभिन्न शासकों के बारे में अध्ययन करते हैं और उन्होंने जो भी कार्य किए उनकी जीवनियों को हम लोग जब पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि कैसे अनुशासन में रहकर महान कार्य कर गए। तो हम लोग प्रोत्साहित भी होते हैं उससे, हम भी लोग अनुशासन में आने का प्रयास करते हैं। कोई शासक कैसे समय का उपयोग किया और किस प्रकार उसने विजय प्राप्त की, ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ते हैं तो हम भी समय की उपयोगिता को समझते हैं। ये सारी चीज़ें आपको अनुशासनात्मक महत्व में देखने को मिलेंगी। तो ये इसका अनुशासनात्मक महत्व है। और इतिहास एक ऐसा सब्जेक्ट है कि ये बुद्धि को बहुत तीव्र कर देता है, शार्प कर देता है। मतलब इतिहास में कोई घटना क्यों हुई, कैसे हुई, ये सोचता है आदमी तो धीरे धीरे उसकी तर्क शक्ति बढ़ने लगती है। तो ये भी एक फ़ायदा है इतिहास के अध्ययन का। अब है फिर सांस्कृतिक महत्व। तो सांस्कृतिक महत्व इसका क्या है, इसको देख लेते हैं हम लोग थोड़ा सा। सांस्कृतिक दृष्टि से भी इतिहास का व्यापक महत्व है, क्योंकि यह मानव मन, मस्तिष्क एवं आचरण को सुसंस्कृतिक, सुसंस्कृत बनाने का प्रमुख एवं प्रभावपूर्ण साधन है। इसके अध्ययन से छात्र अपने जीवन की अतीत कालीन सभ्यता एवं संस्कृति के आधार पर वर्तमान संस्कृति को समझने में समर्थ होते हैं और उसके क्रमिक विकास का ज्ञान प्राप्त करते हैं। इतिहास द्वारा विद्यमान तथ्यों की अभिव्यक्ति, अपनी रीति रिवाज, अपनी प्रथाओं, अपनी परंपराओं आदि का ज्ञान भी कराया जाता है। प्राचीन सभ्यता संस्कृति के अनुसार जो हमें आज वर्तमान संस्कृति प्राप्त हुई है उसका श्रेय भी इतिहास को ही जाता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा महत्व है इसका कि हम लोग अपनी संस्कृति सभ्यता के बारे में जानते हैं इतिहास के माध्यम से कि हमारे पूर्वज कैसे रहते थे, किस प्रकार के घरों में रहते थे, उनकी क्या परंपराएँ थीं, क्या रीति रिवाज, क्या प्रथाएँ थीं। इन सारी चीज़ों की इन सारी चीज़ों की जो जानकारी हमें मिलती है वो इतिहास से मिलती है। जैसे हम सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जानते हैं, वैदिक सभ्यता के बारे में जानते हैं कि उस समय लोग कैसे रहते थे। और भी विश्व की कई सभ्यताएँ हैं, मिस्र की सभ्यता, चीन की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, बहुत सारी सभ्यताएँ हैं। तो उन सारी सभ्यताओं के बारे में जानकारी मिलती है। फिर आज कैसे नगर विकसित हुए हैं, इस, इसकी पूरी कहानी कहीं ना कहीं भविष्य, सॉरी, पास्ट में है, यानी भूतकाल में है। जो आज नगर विकसित हुए हैं तो इसकी कहानी कहीं ना कहीं पहले से ही शुरू हुई होगी, धीरे धीरे विकास होते हुए आज हम लोग यहाँ पर पहुँच गए हैं। तो ये सांस्कृतिक महत्व है इसका। फिर है सूचनात्मक महत्व।
इतिहास का सूचनात्मक महत्व भी अधिक है। यह एक तरफ से सूचनाओं का विशाल और अद्भुत भंडार है। छात्र इसके द्वारा, इसके अध्ययन द्वारा विविध मानवीय समस्याओं की समाधान समाधान की खोज सॉरी, छात्र इसके अध्ययन द्वारा विविध मानवीय समस्याओं के समाधान खोज सकते हैं। जिसमें समस्याएँ हैं उसका समाधान कहीं ना कहीं इतिहास पढ़ के खोज सकते हैं। इसके वास्तविक अध्ययन से अवबोध के नए आयाम जोड़े जा सकते हैं। अतीतकालीन अनुभवों के अध्ययन से व्यक्तियों के विद्वेष संकीर्णता दूर करने में सहायता मिलती है। बहुत सारी सूचनाएँ हमको प्राप्त होती हैं। अब राष्ट्रीय महत्व क्या है इसका? इतिहास राष्ट्रीय महत्व का विषय है क्योंकि छात्र जब अपने देश के ऐतिहासिक दुर्गों, खंडहरों, भवनों, राजप्रसादों, मीनारों, गुफाओं, स्तूपों, स्तंभों, शिलालेखों आदि के विषय में पढ़कर ऐतिहासिक ज्ञान प्राप्त करता है तो राष्ट्रीय स्तर के महत्व से वह परिचित होता है। आज ताजमहल विश्व के अजूबों में सर्वप्रथम है। इसकी जानकारी से छात्रों में राष्ट्रीय महत्व के प्रति जागृति पैदा होती है। इसके साथ ही इतिहास अध्ययन द्वारा देश की गौरवशाली गाथाओं से वह परिचित होता है। एक तरह से इतिहास छात्रों में देश प्रेम की भावना जागृत करने का काम करता है। यह राष्ट्रीय गौरव को प्रदान कर अच्छे नागरिक बनाने का प्रयास करता है। इतिहास अध्ययन से छात्र देश के महापुरुषों के शौर्य, त्याग, बलिदान एवं अन्य महत्वपूर्ण कार्यों का अध्ययन कर प्रेरणा प्राप्त करता है। तो ये राष्ट्रीय महत्व मतलब हम विभिन्न प्रकार की इमारतों के बारे में, मीनारों के बारे में, गुफाओं के बारे में, स्तंभ लेख, शिलालेख इनके बारे में प्राप्त जानकारी प्राप्त करते हैं। और भी जो महापुरुष हुए हैं, जो हमारे पूर्वज रहे हैं, उन, उन्होंने क्या क्या कार्य किए, वीरतापूर्ण कार्य, त्याग, बलिदान, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करते हैं तो हम कहीं ना कहीं प्रेरित भी होते हैं उससे। तो ये भी इसका एक महत्व है। अब इसका लास्ट पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय महत्व। तो इतिहास का अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना की दृष्टि से भी विशेष महत्व है, क्योंकि इतिहास, क्योंकि विश्व इतिहास के ज्ञान द्वारा ही छात्रों को विभिन्न देशों की सभ्यता एवं संस्कृति का ज्ञान कराया जा सकता है। इसके साथ ही इतिहास अध्ययन द्वारा विभिन्न राष्ट्रों के संबंधों, प्रभाव एवं उनकी सामाजिक, सांस्कृतिक एवं आर्थिक परिस्थितियों को समझने की क्षमता उत्पन्न की जा सकती है। परिणामस्वरूप इस छात्रों में विश्व बंधुत्व की भावना विकसित होगी, जो अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना महत्व के लिए आधार बनेगी। तो ये भी है कि मैंने आपको बताया था कि जब हम इतिहास का अध्ययन करते हैं तो हमें विभिन्न देशों की शक्तियों, सॉरी, विभिन्न देशों की संस्कृतियों के बारे में, सभ्यताओं के बारे में जानकारी मिलती है। तो इससे क्या होता है कि धीरे धीरे भाईचारा बढ़ती है, शत्रुता धीरे धीरे ख़त्म होती है। वो हमारे संस्कृति को जानते हैं, हम उनके संस्कृति को जानते हैं, तो एक अपनापन की भावना आती है। तो ये रहा इतिहास का महत्व।
आगे हम लोग इतिहास लेखन से संबंधित और भी टॉपिक्स को लाएंगे और पढ़ेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।